दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with Yogesh में। सबसे पहले तो आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं आने वाले 2021 के लिए। आज वो घड़ी आ ही गई जिस चीज़ का मैं हमेशा इस मंच से यहाँ पे से आपसे हमेशा ये कहता था, विज्ञप्तियों का टेंशन मत लो, विज्ञापन आएगा, एग्ज़ाम भी होगा, अभी भी कह रहा हूँ एग्ज़ाम भी होगा और उस दिन पछतावा नहीं होना चाहिए कि हमारा एग्ज़ाम ख़राब हुआ। देखो, आज से ढाई से तीन यानी तीन महीने पहले मैंने अपना यूट्यूब चैनल शुरू किया था और उस दिन मेरा जो पहला दिन था, दूसरा दिन था, तीसरा दिन था, एक लोग जुड़े, पचास लोग जुड़े, सौ लोग जुड़े, हज़ार लोग जुड़े, दो हज़ार लोग जुड़े, जितने भी आज मेरे साथ जुड़े, मैं हर वीडियो के बाद पाँच या छः दिनों के बाद आपसे यही कहता था कि विज्ञापन का आप लोग टेंशन मत लेना, नर्वस मत होना, हमेशा पॉजिटिव एनर्जी के साथ आगे बढ़ना। मेरी पुरानी वीडियोस को आप देखना, जहाँ जहाँ मैंने ऐसा कहा होगा, और उसके बाद आज की वीडियो देखना, देखो दिन कैसे आते हैं। मतलब समय जाने में कोई टाइम नहीं लगता, समय जाने में समय नहीं लगता, एक हिसाब से आप लोग ये कह सकते हैं, ठीक है। तो वो घड़ी आ गई, आज की डेट लिख लो, नोट कर लो, छः नवंबर की डेट है। तो फाइनली वो विज्ञापन आ गई जिस चीज़ का आपको इंतजार था, ठीक है। यानी जो मैं हमेशा से कहता आया हूँ, हमने मिशन 2021 को पार करना है। यानी मैं ये चाहता हूँ जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े, ठीक है, मेरे साथ जितने लोग जुड़े हैं, मैं ये मान के चलता हूँ कि 500 लोग ऐसे हैं, 500 लोग ऐसे हैं जिन पे मैं भी नज़र रखे हूँ, उनका रिजल्ट कैसा आता है, किस प्रकार से परफॉर्मेंस करते हैं, क्योंकि वो ऐसे लोग हैं जो मेरी वीडियो को डेली फॉलो करते हैं, कंटिन्यू फॉलो करते हैं। मैं उनके कमेंट से आइडिया लगा लेता हूँ। तो एक आइडिया, एक अनुमान मेरा जो है, जो इनको मैं इतने टाइम से पढ़ा रहा हूं, तो मैं हमेशा इन लोगों से ये कहता था कि 2021 आएगा और उस दिन जिस दिन एग्जाम होगा उस दिन हमें उस एग्जाम को क्रैक करके आना है उस लिस्ट में, क्योंकि एग्जाम होगा फिर लिस्ट भी आएगी, उस लिस्ट में हमारा नाम आना चाहिए, ठीक है। तो फाइनली क्या हुआ, Uksssc ने आज क्या कर दिया, आठ सौ चौवन पदों पर विज्ञापन जारी कर दिया, ठीक है। अब देखिए ये जो पद है आठ सौ चौवन पद है, मेरे साथ जितने लोग जुड़े हैं उसके आधे से ज़्यादा लोग तो इसमें हैं ही हैं। मतलब मैं ये मानता हूं कम से कम मेरे इस उससे 100 से 200 लोग निकले यहाँ से, अब मैं ये चाहता हूं। और कैसे निकलेंगे, बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं हमेशा कहता था मैं साथ हूं, मैं साथ रहूंगा और हमेशा साथ रहूंगा। अब जो मेरी स्ट्रेटजी होगी यहाँ से पूरी डिफरेंट स्ट्रेटजी होगी। आज तक मैं आपको पढ़ाता था, अब मैं आपको एग्जाम निकलवाऊंगा। मैंने तब भी कहा था कि मैं किसी एग्जाम की प्रिपरेशन नहीं करा रहा हूँ, मैं हमेशा से ये कहता आया हूँ मैं आपको अभी सिखा रहा हूँ, मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूँ। आज मैं इस मंच से ये घोषणा करता हूं कि अब मैं आपको एग्जाम के लिए पढ़वाऊंगा, एग्जाम निकलवाने के लिए तैयारी कराऊंगा। यहाँ से जो मेरी वीडियोज होंगी बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाऊंगा, बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाऊंगा। हमारा टोटल मकसद क्या होगा, जो Uksssc paper set करेगा उसको हम क्या कर सकें, क्रैक कर सकें। कुछ चीज़ें ऐसी थी जो मैंने कभी पढ़ाई नहीं, इसके अंदर साइंस भी आएगी, अब इसके अंदर कंप्यूटर भी आएगी और इसके अंदर करंट अफेयर भी आएगा। जिम्मेदारी किसकी है, मेरी है। मेहनत किसने करना है, आपने करना है, ठीक है।
तो देखिए, आज शपथ ले लीजिए, कुछ चीज़ें बताऊंगा जिसके आधार पे आपको काम करना होगा। कसम खा लीजिए, इस दुनिया से, इस समाज से कुछ समय के लिए गुमनाम रहना है, ठीक है। क्या रहना है? गुमनाम रहना है। एक ऐसा जीवन जीना है जिसमें आपके घर वाले आपसे कहें कि तुझे क्या हो गया, और आपके अंदर इतनी पॉजिटिवनेस होनी चाहिए, इतना मनोबल होना चाहिए। आपको ये कहना होगा कि जब मैं इस जिंदगी से जो आजकल जी रहा हूँ बाहर आऊँगा तो चमकता हुआ इससे बाहर निकलूंगा, यानी मैं एक साइन करूंगा, ठीक है, एक चमकता हुआ सितारा बन के मैं बाहर आऊंगा। और आज के समय में देखो, ग्रुप सी हो, ग्रुप डी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आज के समय में सरकारी नौकरी की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा हो चुकी है, ठीक है। क्योंकि देखिए, कोरोना महामारी जब हुई थी, क्या स्थिति रही प्राइवेट सेक्टर की, फाइनली गवर्नमेंट सेक्टर की इंपॉर्टेंस क्या होती है हम सबको समझ आ गया, ठीक है। आज के टाइम पे इतना ज़्यादा कंपटीशन है, इतनी ज़्यादा यहाँ पे मतलब आप लोग देखते होंगे, इतना ज़्यादा लोगों के एक दूसरे के बीच कंपटीशन है कि हमें सिर्फ अपने आप को स्टेबल करना है, और स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी उत्तराखंड सरकार ने आपको दी है कि आठ सौ चौवन पदों पर विज्ञापन जारी किया है, ठीक है। अब देखिए, तीन या चार पांच चीजें मैं आपको बताऊंगा हम लोग ने इस एग्जाम को आखिर कैसे क्रैक करना है, किस हिसाब से हम इस एग्जाम को क्रैक करें, हमने सबसे पहले ये देखना है। पहली बात, आप लोग सभी से एक रिक्वेस्ट करता हूं, मेरी जो क्लासेस शुरू होंगी वो होंगी 25 नवंबर से। कब से होंगी? 25 नवंबर से। तब तक आपको जितना पढ़ना है, जहां से पढ़ना है, जिसके यूट्यूब चैनल से पढ़ना है, जिसके सोशल मीडिया से पढ़ना है, आप लोग पढ़ते रहिए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। 25 नवंबर से मैं आपको इन आठ सौ चौवन पदों पे, जैसे लोग मुझसे पूछते थे सर सात सौ छियालीस पदों पे पढ़ा रहे हो, क्या पढ़ा रहे हो, मैंने कभी इस पे जवाब नहीं दिया, क्योंकि भाई वो मेरे जब यूट्यूब चैनल शुरू किया नहीं था उससे पहले का विज्ञापन है, मैंने तो कभी कहा ही नहीं, मैं तो आपको सिखा रहा था। मैं अब यहाँ से क्या करूँगा, एग्जाम क्रैक करवाने के लिए काम करूंगा। और इस आठ सौ चौवन पदों पे जो मेरी तैयारी होगी वो क्या होगी, पच्चीस नवंबर के बाद। इस सेंटेंस को सुनते ही अपने फेस पे स्माइल लाइए, ठीक है। किसी भी स्थिति में अपने फेस पे स्माइल रखनी है इसकी तैयारी में। और इसमें जो मेजर पद हैं क्या क्या हैं, ग्राम विकास अधिकारी, VDO और VPDO, ये बहुत ज़्यादा मेजर पोस्ट हैं। इसके लिए ट्रिपल सी गवर्नमेंट ने मांगा है, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट मांगा है, इसके लिए ट्रिपल सी नहीं है, ठीक है। और मैंने आज से तीन या ढाई या तीन महीने पहले, दो या ढाई महीने पहले अपने कम्युनिटी टैब में पोस्ट किया था कि ग्राम विकास अधिकारी के लिए ट्रिपल सी नहीं है और तीन सौ इक्यासी पदों पर विज्ञापन जारी होगा, ये मैंने कब के कह दिया था आपसे, ठीक है। देखिए ये और ये, इसके अलावा सहायक समीक्षा अधिकारी ARO के तीन पदों पे भी क्या कर रखा है, विज्ञापन जारी कर रखा है। और सहायक समाज कल्याण अधिकारी के पैंतीस पदों पे क्या कर रखा है, विज्ञापन जारी कर रखा है। ये बहुत मतलब एक जनरल पेपर है, यानी जनरल जिसमें कोई ऐसे एक्स्ट्रा चीज नहीं मांग रखी है। बाकी सुपरवाइजर, डाटा एंट्री ऑपरेटर वो भी हैं, आप लोग विज्ञापन तो मैं बताऊंगा नहीं कैसे अप्लाई करना है, क्या अप्लाई करना है, ये मेरा काम नहीं है, ठीक है। देखिए इन पदों को जैसे अर्जुन निशाना लगाता था, ठीक है, अर्जुन का निशाना अचूक है, महाभारत आप लोगों ने देखी होगी, उसी तरीके से इन आठ सौ चौवन पदों में जो आपके लायक हैं, जो भी आप होना तो शायद एक ही पेपर है इसमें, बाकी वो कंफर्म हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, पेपर एक ही होना है, ठीक है, सौ नंबर का। और सिलेबस क्या है, जनरल है, अभी जनरल उस पर अभी आता हूँ। देखो जैसे अर्जुन का अचूक निशाना था, इस पे क्या करना है, अचूक निशाना लगाना है। वहां कोई गुरु था, यहाँ मैं गुरु हूं, मेरा भरोसा करो, मैं देखो कोई फीस नहीं पड़नी है, कुछ आपसे लूंगा नहीं, आप लोगों को मेरे डायरेक्शन पे चलना है, जो दिशा निर्देश देता हूं उसके आधार पे काम करो। जिस दिन एग्जाम होगा उस दिन आपको मेरी वीडियोस की वैल्यू पता चल जाएगी। ये मैं कोई अपने चैनल को ग्रो करने के लिए या आप लोगों से अपनी बड़ाई करने के लिए नहीं कह रहा हूं, ये एक रियल फैक्ट है, कुछ मुझ पर आप लोगों को भरोसा करना होगा, ठीक है। बाकी अपने स्तर से तो आप करेंगे ही करेंगे। देखिए अब इसके लिए क्या होगा, इन आठ सौ चौवन पदों पे जो भर्ती जारी की विज्ञापन जारी कर रखे हैं, आज रेस्ट कर लीजिए, शांति से सोचिए, पूरा दिमाग लगा लीजिए, जो जहां सोचना है सोचना है। कल से क्या करना है वो बताता हूं। सबसे पहले देखता हूं कितने लोगों में सीरियसनेस है, कौन कितने लोग सीरियस तरीके से पढ़ाई करते हैं, ठीक है। सबसे पहले फेसबुक व्हाट्सएप को डिलीट करोगे, किसी भी हाल में अगर डिलीट नहीं कर सकते हो, अपनी आत्मा से पूछना, एक या डेढ़ घंटे से अधिक इसमें टाइम वेस्ट मत करना। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि डिलीट ही कर दो, कोशिश करना जो कर सकता है डिलीट करने की। मैंने क्या कहा, एग्जाम का जो औसत टाइम दे रखा है, मतलब एक जो उसने ड्यूरेशन दे रखा है, मई 2021 में उसने कहा कि एग्जाम होगा, ठीक है। ये अब इतने में नहीं भी होता है तो जून जुलाई अगस्त सितंबर तक हो ही जाएगा, आप मान के चलिए आठ से दस महीने। आठ से दस महीने अगर आप इन चीजों से दूर रहेंगे तो जितना समय आपका ये खा रहा होगा वो आपको बचा देगा, ठीक है। क्या कर देगा, बचा देगा। उतने समय में आप क्या कर दोगे, कुछ ना कुछ सीख जाओगे। अब आप कहोगे सर इतना आसान नहीं है इसको डिलीट करना, मैं बताता हूँ। जब व्हाट्सएप में चैट लगे होगे या फेसबुक में लगे होगे, याद करना तुम्हारा ही जैसा तुम्हारा भाई बहन जो इस एग्जाम की तैयारी कर रहा होगा वो पढ़ रहा होगा, और वो एक एक नंबर की उसी से तुम्हारा कंपटीशन है, उसी को तुमने एग्जाम में डिफीट करना है, ठीक है। और तुम फेसबुक में लगे हो, तुम व्हाट्सएप पे लगे हो, तुम हजारों साइट्स पे लगे हो, और वो बंदा किसी एक पर्टिकुलर एक अच्छे राइटर की किताब को पढ़ रहा है और वो एग्जाम नहीं निकालेगा तो कौन निकालेगा। पहली चीज, इस फेसबुक और व्हाट्सएप को मिनिमाइज करना है, जितना कम कर सको। याद रखना कितना समय खाता है, ठीक है, और मेहनत कितनी है, तीन से छह महीने की। देखो तीन से छह महीने ये क्या करनी है, मेहनत करनी है, ठीक है। तीन से छह महीने आपने क्या करनी है, मेहनत करनी है। इसके बाद आप थोड़ा लाइट फील करोगे अपने आप को, क्योंकि जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक।
जब व्हाट्सएप फेसबुक डिलीट करोगे तो जो समय वहां जा रहा था वो आपका बच जाएगा। वो किताबों में आप क्या करोगे, समय दोगे तो आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ने लग जाएगी। आप क्या करोगे, ज्यादा से ज्यादा सीखने लग जाओगे। अब शुरुआत कहां से करें, उसने क्या लिखा है, एक पेपर होगा, जनरल पेपर होगा, उसमें आपकी जीएस, उसमें आपकी हिंदी, उसमें आपकी उत्तराखंड आनी है, ठीक है। अनाप शनाप कुछ नहीं पढ़ना है, जितना पढ़ दिया आज तक पढ़ दिया। अब एक सिस्टमेटिक तरीके से जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हो, सबसे पहले सिलेबस को क्या करोगे, डाउनलोड करोगे। डाउनलोड करने का मतलब डाउनलोड, डाउनलोड के बाद उसका प्रिंट आउट निकालना है, और प्रिंट आउट निकालने के बाद मुझे कमेंट करके आज इस वीडियो के माध्यम से बताओगे कि सर हम पहला काम सिलेबस डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकालेंगे। जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हो, हर किसी ने कमेंट करके मुझे बताना है कि सर हम लोग सिलेबस डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकालेंगे। फिर से ध्यान से सुनो, सर हम लोग प्रिंट आउट निकालेंगे, सिलेबस का डाउनलोड करेंगे, प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रखेंगे। पहला वर्क, ठीक है, स्टेप नंबर वन। देखिए फेसबुक व्हाट्सएप जाने के बाद आपका जो समय बचता है, आपको पर डे क्या करना है, आठ घंटे पढ़ाई करनी है, एट आवर। और ये समय आपका आपका जब तक एग्जाम नहीं होता है छह महीने है, ठीक है। देखो आंखों के नीचे डार्क सर्कल भी पड़ सकते हैं, घबराने की जरूरत नहीं है। स्वास्थ्य का ध्यान रखना, खान पान का ध्यान रखना, बाकी कुछ नहीं होना है। छह से सात महीने पढ़ लोगे ना, जिंदगी ऐसी संवरेगी, ऐसी संवरेगी, इतना मजा आएगा जीने में जिसकी कल्पना नहीं कर सकते हो। बेरोजगार लाइफ से अचानक से सेटल होने में जो खुशी मिलती है, जो हैप्पीनेस मिलती है, उस दिन इस छह नवंबर की वीडियो को देखना, जिस दिन सिलेक्शन हो जाएगा उस दिन आपको मेरी वैल्यू पता चलेगी कि सर ने सही कहा था, ठीक है। यानी इस छह महीने आपको कम से कम आठ घंटे पढ़ने हैं। जो लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं वो चार से पांच घंटे, ठीक है। मैं बता दूंगा ये कैसे करना है, मैं हर अलग अलग वीडियो बीच बीच में मोटिवेशनल वीडियो बीच बीच में ट्रेनिंग आपको दूंगा कैसे करना है, एक प्रकार का ट्रेनर मान के चलो यहाँ से, ठीक है। ये क्या करना है आपको छह महीने तक करना है, जितनी जान हो सकती है लगा लो, ठीक है। पहला स्टेप क्या करना है, व्हाट्सएप फेसबुक डिलीट करने के बाद सिलेबस डाउनलोड करना है। सिलेबस में उसने नाम लिखे हैं टॉपिकों को, क्या लिखे हैं, नाम लिखे हैं। 24 तारीख तक का समय देता हूं, मेरी जो क्लासेस शुरू होंगी दीपावली के बाद 25 नवंबर से मैं इस एग्जाम को पढ़ाऊंगा, इनके अकॉर्डिंग तैयारी कराऊंगा। अकॉर्डिंग अभी जो है कुछ वीडियो उसी तरीके से आएंगी जो पहले से चली आ रही है, ठीक है, ताकि मेरा उत्तराखंड का एक ठीक ठाक पोर्शन कवर हो जाए। मुझे पता है मेजोरिटी उस एग्जाम में किसकी है, आपका उत्तराखंड की है, ठीक। अब देखिए जब सिलेबस डाउनलोड होगा उसमें टॉपिक लिखे हैं एक एक करके। मेरा पढ़ाने का तरीका उसी सिलेबस को होगा और मैं बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाऊंगा। बाई चांस अगर मुझे दिख गया कि हड़प्पा सभ्यता उसने सिलेबस में दे रखा है, इस हड़प्पा सभ्यता को पढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी है, मुझ पे भरोसा रखो जितना रख सकते हो, कोई टेंशन नहीं। कभी मत सोचना सर जीएस किससे पढ़ें, सर विविध किससे पढ़ें, सर ये अंतर्राष्ट्रीय मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किससे पढ़ें, कुछ दिमाग खराब नहीं करना है।
मैं मेहनत करूंगा वो भी मुफ्त की, कोई चार्ज नहीं है आप लोगों से। आप लोग सिर्फ वीडियो को देखना। दूसरी रिक्वेस्ट, इस वीडियो को आप लोगों ने शेयर करना है, इतना मेरे लिए कर दोगे अपने ग्रुप में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फेसबुक ग्रुप में, अपने टेलीग्राम ग्रुप में इस वीडियो को आप लोगों ने क्या करना है, शेयर करना है, ठीक है। अब देखिए मैं क्या करूंगा, जब सिलेबस होगा आप लोगों के पास, हर दिन आप लोग जितने मेरी वीडियो देख रहे हो उस सिलेबस को पकड़ोगे। सिलेबस पकड़ने के बाद एक हाईलाइटर लेके आना है और जिस दिन मैं जो टॉपिक पढ़ाता हूं उससे उस हाईलाइटर से ऐसे हाईलाइट करना है, ठीक है। ये तरीका हमारा एक दिन ये जो हाईलाइटर हाईलाइट करने का तरीका होगा पूरे सिलेबस को पूरा क्या कर देगा, हाईलाइट कर देगा। और इसके लिए मैं आपको उसे देता हूं 90 से 100 डेज ऑन यूट्यूब। ये मेरी गारंटी है, ये मैं 90 से 100 दिनों में आपका कवर करके रहूंगा, मेरा भरोसा करो। अगर मैं कह रहा हूं 25 नवंबर से शुरू करूंगा, 25 दिसंबर, 25 जनवरी, 25 फरवरी, यानी फरवरी खत्म होने होने तक मैं आपका सिलेबस कंप्लीट कर दूंगा। कोई दिक्कत नहीं, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस सिलेबस डाउनलोड करके आपको अपने पास रखना होगा, ठीक है। अब देखो दूसरी चीज मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, जब ये सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा हम लोगों का, उसके बाद मैं क्या करूंगा। देखो उसने एक बार एक एग्जाम दिया था, एग्जाम में सिलेबस में उसने सरकारी पत्र, अर्ध सरकारी पत्र, टिप्पण, प्रारूपण और कुछ विज्ञापन वगैरह नोटिफिकेशन कुछ दिया था, और क्वेश्चन पूछा था उसने कार्यवृत्त से, मतलब उसने कोई डेफिनेशन लिखी थी हिंदी के अंदर और ऑप्शन में उसका आंसर था कार्यवृत्त। अब सोचो सिलेबस में उसने कार्यवृत्त दिया नहीं है और पूछ दिया उसने क्वेश्चन कार्यवृत्त का, तो तुम लोग तो भोले भाले मासूम बच्चे हो, तुम्हें कैसे पता चलेगा जब वो तुम्हारे सिलेबस से बाहर से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। वो काम कब होगा, फरवरी के बाद, यानी फरवरी के बाद, यानी कब तक, मई लिखा उसने, मार्च अप्रैल मई, तीन महीने क्या पढ़ेंगे, विविध, जिसको आप लोग जिंदगी भर विविध कहते हो। यानी इसमें ऐसी चीजें मैं एग्जाम के अकॉर्डिंग पढ़ाऊंगा जो सिलेबस के साथ साथ उसके दाएं बाएं वाली चीजें होंगी। सिलेबस से बाहर नहीं पूछेगा, सिलेबस के दाएं बाएं, यानी पहले के तीन महीने सिलेबस और बाकी के तीन महीने उसके अराउंड की चीजें, यानी तीन से तीन छह महीने में आपका ग्रुप सी का जो आठ सौ चौवन पदों का है उसकी डेट मैं देता हूं पच्चीस नवंबर, ठीक है। यहां से हम लोग शुरू करेंगे और हम इस छह महीने में इस पूरे सिलेबस के साथ साथ इसके दाएं और बाएं की चीजें क्या करेंगे, कवर करेंगे। पहली चीज मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, एक रिक्वेस्ट है जो मैंने बता रखा है, सिलेबस डाउनलोड करना है, प्रिंट आउट निकालना है, अपने पास रखना है, पर्टिकुलर सिलेबस का क्या होगा आप लोगों के साथ टिक मार्किंग होगा। संडे का क्या यूज होगा, अब देखो आज तक संडे लाइव आ रहा था, वो लाइव, अब देखो नेटवर्क इश्यूज रहते हैं, बहुत सारी समस्याएं होते हैं लाइव के लिए, शायद पहले कुछ समय तक लाइव नहीं रहेगा, जब तक मुझे नहीं लगता कि नेटवर्क इश्यूज सॉल्व हो गए हैं तब तक लाइव नहीं रहेगा। संडे को भी वीडियो नहीं भी आएगी, कुछ ना कुछ तरीके से, चाहे मैं लाइव आऊँ या कुछ भी करूँ, कोशिश करूंगा कि संडे को मैं क्विज करवाऊँ, ठीक है। अब किस तरीके से मैं क्विज करवाऊँ, हो सकता है मैं वीडियो बना दूं पच्चीस मिनट की और उन टॉपिक की, यानी जो मेरे पहले के छह दिन होंगे, यानी मंडे टू सैटरडे, इस पे जो काम हो रहा होगा ये संडे के दिन इसी का क्या होगा, क्विज होगा, ठीक है। याद रखना इस सेंटेंस को ध्यान से, मंडे टू सैटरडे जो चल रहा होगा उसी संडे को उसका क्विज होगा। अब देखो सिलेबस, सिलेबस के दाएं और बाएं ये तो मैंने कंप्लीट करा दिया। अब क्या पूछेगा आयोग, अब क्या पूछेगा, जो भी पूछेगा हमें तो 75 से 80 मार्क्स चाहिए, पूछने दो 20 नंबर के बाहर का। जब हम इतना जा रहे हैं, इतने के जाने के बाद हमारा ओवरऑल अगर सिलेक्शन हो रहा है तो हम क्यों बताओ भीड़ भड़ाके में जाएं या इधर उधर पढ़ें, ठीक है। अब देखो बहुत से लोग दुविधा में हैं, वो दुविधा मैं आपकी दूर करता हूं, ठीक है। दुविधा किस चीज की है, एलटी, प्रवक्ता यानी लेक्चरर या ग्रुप सी, इसका क्या किया जाए। देखो अगर आप लोगों की कमांड अपने सब्जेक्ट में है, ध्यान से सुनना, रियलिटी है, वास्तविकता है, थोड़ा कड़वा है लेकिन सच है। अगर आप लंबे समय से ग्रुप सी की तैयारी कर रहे हैं, अचानक से प्रवक्ता और एलटी की पोस्ट आ गई और आप इस रूट को छोड़ के यहां आ गए, अगर सब्जेक्ट में कमांड है, मैं तो नहीं जानता हूं है या नहीं है, वो तो आप जानते हैं, आपका कॉन्फिडेंस जानता है, आपने कितनी मेहनत की है, ये सब आपको पता है। कमांड है तो आप इसको मिस मत करना, एक रिक्वेस्ट है। लेकिन ये अपनी आत्मा से पूछो कि कमांड है कि नहीं है। बाई चांस अगर इसमें कमांड नहीं है और तुम्हें नौकरी की जरूरत है ही है तो आप लोगों को इसको देखना चाहिए। बीच का रास्ता बीच का हो सकता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनकी पोस्ट कम आ रखी है और उसमें वो सोचते हैं कि यार हमारा क्या होगा, पोस्ट कम है, हम निकाल तो सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा पोस्ट आती है, उनको बैलेंस करना होगा क्योंकि वो लंबे समय से ग्रुप सी की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ उनको ज़्यादा एफर्ट देने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे वो मेहनत कर सकते हैं, लेकिन इसको मिस नहीं करना है। इसके साथ साथ आप लोगों को क्या करना है, इसको देखना है। अब देखिए कुछ एक आध चीज़ें आपको मोटिवेशनल मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद आप क्या करेंगे, नई कुछ और चीजें सीखेंगे। देखिए जैसे आठ सौ चौवन पदों पे जब विज्ञापन जारी हुआ, विज्ञप्ति तो आप लोग अच्छे से पढ़ना, 24-25 नवंबर तक शायद या दिसंबर के ऑनलाइन फॉर्म की डेट है, ठीक है, जितना भी है दिसंबर तक। मेरी क्लासेस कब से शुरू होने वाली हैं, 25 नवंबर से, ठीक है। मैं यहाँ से आप लोगों को पढ़ाना शुरू करूंगा और जितने ग्रुपों में शेयर हो सकता है, क्योंकि देखो मैं भी चाहता हूँ अब हमेशा लाइक कर दो, लाइक कर दो, लाइक कर दो कहना पड़ता है, इतना तुम्हें कुछ मतलब इतने सेंसिटिव तुम भी, तुम लोगों को भी होना पड़ेगा कि सर कुछ कह रहे हैं तो उनकी रिक्वेस्ट, उनका देखो फ्री में करा रहा हूँ, हर चीज़ कर रहा हूँ, मेहनत कर रहा हूँ, एक ग्रुप में शेयर कर देना। अब व्यूज़ पढ़ेंगे, लोग देख रहे होंगे तो मुझे लगेगा देख रहे हैं, अब वीडियो डाली पच्चीस तीस मिनट की, देख रहे हैं पचास लोग, साठ लोग, सौ लोग, अब बताओ किसका मन करेगा। यानी अगर तुम रियल में मेहनत करना चाहते हो, रियल में अगर तैयारी करना चाहते हो, आप लोगों को इस वीडियो को शेयर भी करना होगा, मुझे भी थोड़ा क्या करना होगा, तुम लोगों के द्वारा मोटिवेशन देना होगा। जैसे मैं आप लोगों को मोटिवेशन दे रहा हूं, आप लोग मुझे क्या करेंगे, मोटिवेट करेंगे, ठीक है। सभी फॉर्म ग्रेजुएशन लेवल के हैं और जो अंडर ग्रेजुएशन है जिसकी तैयारी नहीं हुई है, याद रखना Uksssc का सिलेबस लगभग यही रहता है, वो बदलता नहीं है, पैटर्न भी लगभग यही रहता है, क्वेश्चन का थोड़ा सा स्टैंडर्ड चेंज करता हो। तो ये मान के चलना कि आप लोगों को भी देखना चाहिए, अभी नहीं एक साल बाद, छह महीने बाद आप लोग भी क्या हो जाएंगे, इक्कीस साल के हो जाएंगे, फिर आपके पास विज्ञप्ति आएगी, तो उस समय आपको ज्यादा इधर उधर भागने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब देखिए <clears throat> फालतू मत पढ़ना, कुछ फायदा नहीं होगा इसको पढ़ने के बाद, ठीक है। अगर इस चीज के पीछे लगे रहे, ये किसने किया, वो किसने किया, यहाँ क्या, वो आयोग को इतना कोई फुर्सत नहीं है भाई। वो आयोग है अपने आप में एक स्टेब्लिश्ड बॉडी है, उस इंसान के माइंड को पढ़ो जो पेपर बना रहा है, उस इंसान का जिसके द्वारा पेपर सेट किया जा रहा है उसके माइंड को रीड करो। उसको क्या मतलब तुम्हारे उत्तराखंड के इधर उधर से, वो तो भाई उससे कहा ले भाई पेपर बना, ठीक है, मतलब चार पांच टीमें गठित होती हैं, उनसे कहा पेपर बनाओ, पांच छह पेपर बनेंगे। अब भाई उसको ये कुछ फुर्सत नहीं है कि कहां से, वो एक स्पेसिफिक राइटर की किताब पकड़ेगा, उसी से क्वेश्चन पूछेगा, किसने कहा सौ में से सौ लाओ। हमेशा कहता हूं, हमेशा से हमेशा सत्तर से अस्सी नंबर इनफ होते हैं आप लोगों के सिलेक्शन के लिए, ठीक है। बीस नंबर की लीड आप छोड़ सकते हो, नहीं आता तो नहीं आता है। जब पेपर आता है हाथ में, करने बैठो, क्वेश्चन नंबर एक दो तीन जो आ रहा है टिक मारते रहो, नहीं आता है तो कॉन्फिडेंस ऊपर रखते हुए मैंने पढ़ के गया हूं, डरता कौन है जो आधा अधूरा पढ़ के गया होता है, ठीक है। अब देखिए इसमें किताबों का क्या रोल होगा, ठीक। अभी भी कह रहा हूं लेटेस्ट वर्जन परीक्षावाणी का ले लो, कुछ डेटा वगैरह आगे पीछे हो सकते हैं। परीक्षावाणी सिर्फ तुम्हारे उत्तराखंड की नहीं है, वो मान्यता प्राप्त किताब है। परीक्षावाणी हिस्ट्री की भी है, परीक्षावाणी पॉलिटी, परीक्षावाणी ज्योग्राफी, परीक्षावाणी इकोनॉमिक्स, हर चीज की परीक्षावाणी आती है। ऐसा नहीं है कि परीक्षावाणी किसी मतलब उत्तराखंड के लिए बनी है, ठीक है। तो परीक्षावाणी को सबसे ज्यादा क्या करना है, फोकस करना है। और मेरी जो उत्तराखंड की क्लासेज होंगी वो अब एक अलग रूप में आपको दिखेंगी, ठीक है। मैं कैसे पढ़ाता हूं, क्या पढ़ाता हूं, वेट टिल ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर, ठीक है, पच्चीस नवंबर तक क्या कीजिए, वेट कीजिए। परीक्षावाणी को दस बार घोट डालो, उसके फैक्टों को रट डालो, घबराने की कोई जरूरत नहीं है, बिल्कुल नर्वस होने की जरूरत नहीं है। यहां से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आती है, उत्तराखंड करंट अफेयर या नेशनल करंट अफेयर, इसको कहां से तैयारी करना है, ठीक है। आज एग्जाम विज्ञप्ति आ गई है, कल से उत्तराखंड करंट अफेयर बनाना शुरू कर दो, यानी पुराना अभी मत देखो। जब मैं कहूंगा पुराना देखने का समय आ गया, जब पुराना कब देखा जाता है, जब एग्जाम डेट डिक्लेयर होती है, यानी अगर मई में एग्जाम होता है, अप्रैल में अगर वो जारी करता है कि इतने को ये एग्जाम होगा, वहां से आप लोग क्या कर सकते हैं, पिछले एक साल का करंट अफेयर हाईलाइट करके देख सकते हैं फटाफट, हजारों यूट्यूब चैनल है, लिंक मैं बता दूंगा। देखो इसके लिए न्यूज़पेपर उत्तराखंड के लिए, ठीक है, क्योंकि उत्तराखंड का जो करंट अफेयर होगा वो अखबारों में आएगा। डोबरा चांटी पुल का उद्घाटन कब हुआ, डोबरा चांटी पुल की लंबाई कितनी है, ये कहाँ है, अटल टनल कहाँ बना है, अटल, ये सब अखबारों की खबरें हैं। पहला और सबसे महत्वपूर्ण चीज है न्यूज़पेपर। आधे लोग कहेंगे सर कौन सा न्यूज़पेपर पढ़ें, मेरी मानते हो उत्तराखंड का करंट अफेयर पढ़ना है तो उत्तराखंड का तो एक पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, तो आप लोग दैनिक जागरण को प्रिपेयर कर सकते हैं। राष्ट्र का करंट अफेयर पढ़ना है, नेट हर कोई चलाता है, न्यूज़पेपर दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण, दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण, क्या? राष्ट्रीय संस्करण, ठीक है। ये जाओगे नेट पे, कैसे डालोगे? ई पेपर, ई जागरण, क्या लिखोगे? ई जागरण। ई जागरण जाओगे, गूगल में जाओगे, गूगल में क्लिक करोगे तो उसमें वो कौन सा पेपर है पूछता है, दिल्ली का है, देहरादून का है, कहाँ का देखना है, तो उसमें ई नेशनल पेपर दिखेगा। कौन सा? नेशनल यानी राष्ट्रीय संस्करण दिखेगा। उस अखबार को डेली पढ़ना है, उसमें क्या पढ़ना है? एग्जाम ओरिएंटेड, जैसे एक अंतर्राष्ट्रीय पेज पढ़ लेना, एक पहला पेज पढ़ लेना, दिल्ली वाला छोड़ देना, सेकंड पेज उसमें दिल्ली वगैरह का आता है, उसमें थर्ड पेज पढ़ना, उसमें राजनीतिक जगत की खबरें होंगी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या हो रहा है, इन चीजों को कब तक, जब तक एग्जाम नहीं होता है आपको इस ई जागरण को पढ़ना होगा। साथ ही साथ एक ऐप आती है जागरण जोश, जागरण जोश हिंदी में, ठीक है, हिंदी में इस जागरण जोश को आपको क्या करना होगा, प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। करंट अफेयर इसके लिए, उत्तराखंड की करंट अफेयर के लिए उत्तराखंड का पेपर है तो लोकल स्थानीय अखबार पढ़ो, बाहर का अखबार पढ़ने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। कंप्यूटर की किताब ले लो लूसेंट की, कंप्यूटर लूसेंट की एक किताब आती है, उस लूसेंट की किताब को ले लो, उसको पढ़ो, पर्याप्त है, इनफ है। रीजनिंग के पीछे बहुत ज्यादा भागने की जरूरत नहीं है, क्योंकि रीजनिंग हल्की फुल्की आती है, नाम ही रीजनिंग है जिसका नाम तर्क शक्ति है। तर्क शक्ति यानी उस आंसर को कैसे करना है। देखो बाद में समय आएगा तो रीजनिंग भी पढ़ाऊंगा, घबराओ मत, ठीक है, तब तक के लिए कह रहा हूं। अब देखो किताबों का क्या बमंडर होता है, ठीक है, परीक्षा वाणी जितना पढ़ सकते हो, ठीक है, इसके साथ साथ अजय रावत, अजय रावत उत्तराखंड के लिए, ठीक है, और मेरी वीडियो देखते हो तो अच्छी बात है, देख ही रहोगे, ठीक। पहली चीज उत्तराखंड के जीएस के लिए मैं तो पूरा सिलेबस पढ़ाऊंगा, सिलेबस के दाएं बाएं पढ़ाऊंगा। आपको क्या करना है, लूसेंट और उसकी टिक मार्किंग, लूसेंट और उसका बहुविकल्पी वाला, दोनों किताबें आती है, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला, ठीक। कंप्यूटर, कंप्यूटर के लिए क्या करना है, लूसेंट की ही आती है, पतली सी आती है, पचास साठ रुपए की आती होगी, लूसेंट कंप्यूटर के लिए पढ़ना है, ठीक है। परीक्षावाणी अजय रावत, जीएस के से लूसेंट और लूसेंट की एमसीक्यू कंप्यूटर के लिए ये लूसेंट। करंट अफेयर के लिए आपका क्या बता दिया मैंने, जागरण जोश ऐप और राष्ट्रीय संस्करण अखबार का और लोकल स्थानीय अखबार जो कि उत्तराखंड की करंट अफेयर देगा। मैं भी पढ़ाऊंगा करंट अफेयर, मैं अपनी स्ट्रेटेजी बताऊंगा पच्चीस नवंबर से हम लोगों ने क्या करना है। हिंदी इतने समय से पढ़ते आ रहे हो, हिंदी भी मैं पढ़ाऊंगा। आपके पास हिंदी ग्रामर की कोई भी बुक है, आप लूसेंट पढ़ो, कुछ पढ़ो, विलोम पढ़ते जाओ, मुहावरे पढ़ते जाओ, जो मिलता है पढ़ते जाओ, लेकिन पढ़ना सिर्फ सिलेबस के अकॉर्डिंग है, ठीक है, फिलहाल। तो ये तो आपका क्या रहा, एक तरीका रहा पढ़ने का, एक स्ट्रेटजी रही पढ़ने की। अब लास्ट में दो मिनट का मोटिवेशनल, ठीक है। इतने समय से तैयारी कर रहे हो, लोग घर वाले भी कहते होंगे बेटा कब लगेगी, बेटा कब लगेगी। बहुत लोगों की अलग-अलग समस्याएं हैं, किसी को आर्थिक समस्या है, किसी का काम अटके पड़े हैं, भाई शादीशुदा, शादी वगैरह भी तो करनी है, माँ बाप भी तो कराएंगे और कौन कराएगा, उनकी भी तो कुछ जिम्मेदारी होती है। उनको अपना टेंशन होता है कि बेटे की कब शादी होगी, हम बूढ़े हो रहे हैं।
तो इसीलिए मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ, व्हाट्सएप फेसबुक डिलीट करके छः महीने एकांतवास में जियो, इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो कि साला सफलता आपकी शोर मचा दे, ठीक है। इतनी ज़्यादा आपने क्या करनी है, मेहनत करनी है। एक अलग रूम होगा, अपना रूम होगा, सेपरेट रूम होगा, नींद आती है मुंह में पानी मारो, शेड्यूल बनाओ, कैसे पढ़ना है, एक टाइम टेबल तय करो, कैसे रिवाइज करना है, मैंने आपको रिविजन करने का तरीका बता रखा है। बाकी वेट कीजिए 25 नवंबर तक का। माँ बाप की आंखों में खुशी देने वाले सिर्फ आप हो सकते हैं, परिवार को स्माइल देने वाले आप हो सकते हैं। न समाज आपका होगा, न रिश्तेदार आपके होंगे, न नातेदार आपके होंगे। अपने लिए जियो, अपने परिवार के लिए जियो। इन जो मतलब आपका वर्चुअल लाइफ है, आपकी जो ये काल्पनिक जीवन जी रहे हैं आप व्हाट्सएप में चैट करके, फेसबुक में लग के जो टाइम बिता रहे हैं, उसको हाथ जोड़ रहा हूँ, बंद कर दो कुछ समय के लिए। छः महीने बाद जब सिलेक्शन होगा, हज़ारों लोग आपके पीछे आएंगे, समझ रहे हो कि कौन आएंगे, इतने अकल तो है ही तुम लोगों में, चाहे वो आए वो आए, वो आइडिया आ रहा होगा तुम लोगों को, ठीक है। वरना जो अभी जिसके साथ चल रहा है, बातें चल रही हैं, जिसके साथ समय खराब हो रहा है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि समय पूरा बंद कर दो, अपने आप को कंट्रोल करना सीखो। भाई पढ़ रहे हो तो पढ़ो, पढ़ते समय कोई डिस्टर्ब नहीं, मुझे पढ़ना है, मेरे सर स्टडी विथ योगेश ने मुझे कहा है, कह देना है, ठीक है, कि हमने ऐसे करना है। इसीलिए 2021 में मैं चाहता हूं आप लोगों से मिलूं, आप मुझसे मिलें, गले मिलें, मिठाई खाएं, पार्टी करें, वो समय आ गया है। इसी 2021 के दिन का इंतजार था, आज के दिन का इंतजार था, विज्ञप्ति आ गई। उस दिन का इंतजार होगा जिस दिन एग्जाम होगा, जिस दिन फिर वीडियो बनेगी, फिर बताऊंगा क्या पढ़ाया था, क्या नहीं पढ़ाया था, कैसे करना है। इसीलिए कह रहा हूं इस इंसान पे थोड़ा सा भरोसा करो, जो रणनीति बता रहा हूं वो करो, बेवकूफ नहीं होता पाठ्यक्रम तय करने वाला। इसीलिए कहता हूं ऑल द बेस्ट, शुभकामनाएं, ढेर सारी शुभकामनाएं। आज ही से पूरा मंथन करके अपने आप को एकांत में रह के पढ़ना शुरू कर दो। बहुत बहुत आप लोगों को शुभकामनाएं। मेरी वीडियो जो इस टॉपिक पे आएंगे आठ सौ चौवन वाले पदों पे, वो आएंगी 25 नवंबर से। इस वीडियो को जहां तक हो सके शेयर कर दो, रिक्वेस्ट है, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करता हूं, हर वीडियो को लाइक किया करो पसंद आता है तो। और जो भी क्वेरीज होती हैं आप मुझे टेलीग्राम पे मिलना at the rate study with Yogesh में, वहाँ भी मैं आपको तैयारी कराऊंगा। ये सब तैयारी होगी 25 नवंबर के बाद, दीपावली के बाद, ठीक है। तब तक जो मेरी वीडियो आएंगी वो पुराने पैटर्न पे आएंगे। फिर मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you.